दोस्तों, आज मैं आपके लिए Top 6 Gaming stocks लेकर आया हूं जिनमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन इन्वेस्ट करने से पहले हम एक बार Gaming Industry को समझ लेते हैं। इंडिया एक टॉप गेमिंग मार्केट बन रहा है। जैसे इंडिया में आईटी सेक्टर बढ़ रहा है, वैसे ही इंडिया में Gaming Industry भी बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। इंडियन गवर्नमेंट इस इंडस्ट्री को 2025 तक 5 बिलियन डॉलर की बनाना चाहता है। तो अगर आप इन कंपनी के स्टॉक में इन्वेस्ट करते हैं तो, तो सोचो आने वाले 5-10 सालों में आपको कितना बड़ा प्रॉफिट हो सकता है। तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। तो इस लिस्ट में 6 नंबर स्टॉक की बात करें तो, तो ये कंपनी भारत की लार्जेस्ट गेमिंग कंपनी है और ये एकलौती ऐसी कंपनी है जिसमें 2000 से ज़्यादा गेम चलते हैं, जो 55% मार्केट कैप्चर करता है। तो चलिए अब बात करते हैं इसके फंडामेंटल के बारे में। तो कंपनी का मार्केट कैप है 5890 करोड़ रुपीज़ का। इसका रिटर्न ऑन इक्विटी 3.25% और आरओसी 5.40% का है। तो बात करते हैं इसके डेप्ट की, तो इस कंपनी के ऊपर 45.3 करोड़ रुपीस का डेप्ट है, जबकि इसका नेट एनुअल प्रॉफिट है 67.8 करोड़ रुपीस का। और इस कंपनी का डेप्ट टू इक्विटी रेशियो है 0.02 का। और इस कंपनी के पास 98.3 करोड़ का फ्री कैश फ्लो भी है। इसका अर्निंग पर शेयर 5.73 रुपीज़ का है, जो कि इसके प्राइस के हिसाब से कम है। और ये स्टॉक अभी अपने इंडस्ट्री पी रेशियो से नीचे ट्रेड कर रहा है और इसका इंडस्ट्री पी रेशियो है 37.2 का, जबकि स्टॉक पी है 36.9 का, यानी ये स्टॉक अभी ओवर वैल्यू है। और यहाँ पर प्रमोटर की होल्डिंग 33.3% की है, जो कम है। जनरली प्रमोटर की होल्डिंग 50% से ज़्यादा हो तो अच्छी मानी जाती है। और कंपनी अपने इन्वेस्टर को डिविडेंड भी देती है और इस कंपनी का डिविडेंड यील्ड है 0.54% का। और एक साल में इस कंपनी ने माइनस ट्वेंटी पॉइंट वन परसेंट का रिटर्न दिया है और 3 साल में 8.55% का रिटर्न दिया है। और अभी इसके एक शेयर की प्राइस चल रही है 218 रुपीज़ और इस स्टॉक का नाम है डेल्टा कॉर्प लिमिटेड। तो आप इस स्टॉक को कंसिडर कर सकते हैं। अगला स्टॉक बताने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और अभी तक आपने अपना फ्री में Demat अकाउंट ओपन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, वहाँ से आप अपना फ्री में Demat अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं अगले स्टॉक के बारे में। तो लिस्ट में फिफ्थ नंबर कंपनी है जिसका नाम है नातारा टेक्नोलॉजीज लिमिटेड। तो चलिए अब इसके भी फंडामेंटल की बात करते हैं। तो कंपनी का मार्केट कैप है 4639 करोड़ रुपीस का। इसका रिटर्न ऑन इक्विटी 3.26% का और आरओसी 8.11% का है। तो बात करते हैं इसकी डेप्ट की, तो इस कंपनी के ऊपर 4.30 करोड़ रुपीस का डेप्ट है, जबकि इसका नेट एनुअल प्रॉफिट है 50.7 करोड़ रुपीस का, यानी कि इस कंपनी को हम डेप्ट फ्री बोल सकते हैं। और इस कंपनी के पास 50.7 करोड़ रुपीस का फ्री कैश फ्लो भी है। इसका अर्निंग पर शेयर 5.33 रुपीज़ का है, जो कि इसके प्राइस के हिसाब से कम है। और यहाँ पर प्रमोटर की होल्डिंग 19.2% की है, जो बहुत कम है। और एक साल में इस कंपनी ने माइनस फिफ्टी वन पॉइंट थ्री परसेंट का रिटर्न दिया है। और अभी इसकी एक शेयर की प्राइस चल रही है सिक्स हंड्रेड नाइन्टी फोर रुपीज़। तो आप चाहे तो इस स्टॉक को भी आप कंसिडर कर सकते हैं। तो फोर्थ नंबर स्टॉक की बात करें तो इस कंपनी का नाम है ज़ेंसार टेक्नोलॉजीज लिमिटेड और ये एक भारत की leading digital solution and technology service company है। कंपनी दो सेगमेंट में काम कर रही है, एक एप्लीकेशन मैनेजमेंट सर्विसेज और दूसरा इंफ्रास्ट्रक्चर मैनेजमेंट सर्विसेज। तो चलिए अब इसके भी फंडामेंटल की बात करते हैं। तो कंपनी का मार्केट कैप है 4951 करोड़ रुपीस का। इसका रिटर्न ऑन इक्विटी 16.4% का है और आरओसी 21.1% का है, जो अच्छा माना जाता है। तो बात करते हैं इसके डेप्ट की, तो इस कंपनी के ऊपर 335 करोड़ रुपीस का डेप्ट है, जबकि इस कंपनी का नेट एनुअल प्रॉफिट है 422 करोड़ रुपीस का और इस कंपनी का डेप्ट टू इक्विटी रेशियो है 0.12 का, यानी कि इस कंपनी को हम डेप्ट फ्री बोल सकते हैं। और इसके पास 278 करोड़ रुपीस का फ्री कैश फ्लो भी है। इसका अर्निंग पर शेयर 17.3 रुपीस का है, जो कि इसके प्राइस के हिसाब से कम है। और ये स्टॉक अभी अपने इंडस्ट्री पी रेशियो से नीचे ट्रेड कर रहा है और इसका इंडस्ट्री पी रेशियो है 28.9 का, जबकि स्टॉक पी है 12.7 का, यानी कि ये स्टॉक अभी अंडर वैल्यू है। और यहाँ पर प्रमोटर की होल्डिंग 49.2% की है और कंपनी अपने इन्वेस्टर को डिविडेंड भी देती है और इसका डिविडेंड यील्ड है 2.31% का। एक साल में इस कंपनी ने माइनस फिफ्टी फाइव पॉइंट टू परसेंट का रिटर्न दिया है और तीन साल में 2.65% का रिटर्न दिया है। और अभी इसकी एक की प्राइस चल रही है 219 रुपीज़। तो आप चाहे तो इस स्टॉक को भी आप कंसिडर कर सकते हैं। तो इस लिस्ट में थर्ड नंबर का स्टॉक्स है जिसका नाम है टेक महिंद्रा लिमिटेड और ये एक IT service application development and maintenance के कारोबार में लगी हुई है। तो कंपनी का मार्केट कैप है 98,192 करोड़ रुपीस का। इसका रिटर्न ऑन इक्विटी 21.5% का और आरओसी 26.6% का है, जो अच्छा माना जाता है। तो बात करते हैं इसके डेप्ट की, तो इस कंपनी के ऊपर 2618 करोड़ रुपीस का डेप्ट है, जबकि इसका नेट एनुअल प्रॉफिट है 5630 करोड़ रुपीस का और इसका डेप्ट टू इक्विटी रेशियो है 0.10 का। कंपनी के ऊपर अपने इक्विटी से कम डेप्ट है, तो इस कंपनी को हम डेप्ट फ्री कंसिडर करेंगे। और इस कंपनी के पास 4450 करोड़ रुपीस का फ्री कैश फ्लो भी है। इसका अर्निंग पर शेयर 55 रुपीज़ का है, जो कि इसके प्राइस के हिसाब से कम है। और यहाँ पर प्रमोटर की होल्डिंग 35.2% की है और इस कंपनी का डिविडेंड यील्ड है 1.47% का और अभी इसके एक शेयर की प्राइस चल रही है 1009 रुपीज़। तो आप चाहे तो इस स्टॉक को भी आप कंसिडर कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं सेकंड नंबर स्टॉक के बारे में, जिसका नाम है इन्फोसिस लिमिटेड। इन्फोसिस लिमिटेड भारत की सेकंड लार्जेस्ट आईटी कंपनी है और कंपनी का मार्केट कैप है sixty lakh one thousand three hundred and eighty three crore rupees का। इसका रिटर्न ऑन इक्विटी ज़बरदस्त है 29% का और आरओसी उससे भी शानदार है 37.1% का। तो अब बात करते हैं इसके डेप की, तो, तो इस कंपनी के ऊपर 6059 करोड़ रुपीस का डेप है, जबकि इसका नेट एनुअल प्रॉफिट है 22,146 करोड़ रुपीस का और इस कंपनी का डेप्ट टू इक्विटी रेशियो है 0.08 का। कंपनी के ऊपर अपने इक्विटी से कम डेप्ट है तो इस कंपनी को हम डेप्ट फ्री कंसिडर करेंगे। इसका अर्निंग पर शेयर 53 रुपीज़ का है, जो कि इसके प्राइस के हिसाब से कम है। और यहाँ पर प्रमोटर की होल्डिंग 13.1% की है, जो बहुत कम है। और इसके साथ ही कंपनी अपने इन्वेस्टर को डिविडेंड भी देती है और इसका डिविडेंड यील्ड है 2.17% का। ग्रोथ के साथ साथ कंपनी डिविडेंड भी देती है और अभी इसकी एक शेयर की प्राइस चल रही है 1429 रुपीज़। तो आप चाहे तो इस स्टॉक को भी कंसिडर कर सकते हैं। तो फर्स्ट नंबर कंपनी की बात करें तो इस कंपनी का नाम है Tata consultancy services limited. Tata consultancy ये एक टाटा ग्रुप की फ्लैगशिप कंपनी है जो IT services, consulting and business solution के कारोबार में लगी हुई है। तो चलिए अब इसके भी फंडामेंटल की बात करते हैं। तो इस कंपनी का मार्केट कैप है eleven lakh forty four thousand five hundred and fifty one crore rupees का। इसका रिटर्न ऑन इक्विटी ज़बरदस्त है 43.6% का और आरओसी उससे भी शानदार है 54.9% का। तो बात करते हैं इसके डेप्ट की, तो इस कंपनी के ऊपर 7,460 करोड़ रुपीस का डेप्ट है, जबकि इस कंपनी का नेट एनुअल प्रॉफिट है 38,449 करोड़ का है और इस कंपनी का डेप्ट टू इक्विटी रेशियो है 0.08 का। कंपनी के ऊपर अपने इक्विटी से कम डेप्ट है तो इस कंपनी का हम डेप्ट फ्री कंसिडर करेंगे। और इस कंपनी के पास 37,000 करोड़ का फ्री कैश फ्लो भी है। इसका अर्निंग पर शेयर 108 रुपीज़ का है, जो कि इसके प्राइस के हिसाब से कम है। और यहाँ पर प्रमोटर की होल्डिंग 72.3% की है, जो कि अच्छी मानी जाती है। और एक साल में इस कंपनी ने माइनस फोर्टीन पॉइंट वन परसेंट का रिटर्न दिया है और तीन साल में 15.1% का रिटर्न दिया है। तो आप चाहे तो इस स्टॉक को भी आप कंसिडर कर सकते हैं। दोस्तों ये थे 6 टॉप Gaming stocks. अगर आप इन स्टॉक में इन्वेस्ट करते हैं तो, तो आने वाले समय में ये सभी स्टॉक आपको अच्छा रिटर्न दे सकते हैं। लेकिन इन्वेस्ट करने से पहले एक बार अपनी तरफ से भी सेल्फ एनालाइज जरूर करें। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर देना, ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँ तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक ले गुड बाय।